kawardha के लालपुर गांव में साधराम यादव हत्याकांड में गिरफ्तार किए गए छह आरोपियों के खिलाफ धारा 16 UAPA एक्ट जोड़ा गया है, जो छत्तीसगढ़ में गैर नक्सली मामलों के बाद पहली बार किसी आरोपी के खिलाफ जोड़ी गई धारा है। एसपी डॉक्टर अभिषेक पल्लव ने कहा है कि घटना से कुछ दिन पहले दो आरोपी अयाज खान और इदरीश खान कश्मीर गए थे और आरोपियों के आतंकी संगठनों से संबंध सामने आए हैं, जिसके मोबाइल और लैपटॉप में कई साक्ष्य मिले हैं। इसलिए ISIS पैटर्न पर गला काटकर हत्या, हत्या की गई। एसपी ने यह भी कहा कि इस एक्ट के तहत आरोपियों को कम से कम फांसी की सजा और उम्र कैद की सजा तय होती है। दरअसल 22 जनवरी को अयोध्या में राम मंदिर के उद्घाटन के ठीक एक दिन पहले हिंदू समुदाय में दहशत फैलाने के लिए इस घटना को अंजाम दिया गया था। पुलिस के मुताबिक अब इस मामले की जांच एनआईए के पास जाने की उम्मीद है।
साधराम हत्याकांड में पहले दिन से जो है पहले पांच आरोपी पकड़े गए, फिर एक आरोपी पकड़ा गया। उनके इंटेंशन और मोटिव के ऊपर जो है पुलिस सघन जांच कर रही थी। जो अयाज खान जो मास्टरमाइंड है, उसके साथ इंद्रीश खान, ये दो मेन रेडिकलाइजर्स थे। ये काफी लोगों के साथ, संदिग्ध लोगों के साथ संपर्क में थे और कहीं ना कहीं जो मॉडस ऑपरेंडाई है वो भी ISIS के स्तर का है और जो इनके संपर्क लोगों के साथ थे वो भी उसी डायरेक्शन में इंडिकेट करते हैं। तो इन सब जांच बिंदुओं को सघन जांच करने के बाद जो धारा पंद्रह जो है अपनी UAPA की टेररिस्ट एक्ट, जिसमें कि किसी एक समुदाय को में डर का वातावरण पैदा करने के लिए धारा सोलह सोलह अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट जो है लगाया गया।